नमस्ते, राधे राधे। उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, आप में से काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि बिहार से दो वर्षीय बीएड करना चाहते हैं। उन सभी के लिए जो है बहुत ही बड़ी अपडेट निकाली गई है, क्योंकि बीएड का जो प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब से शुरू किए जाएंगे, इसकी जो है सभी जानकारी निकल के आ चुकी है। साथ ही साथ कितने जो बीएड कॉलेज है उसमें आपका एडमिशन होने वाला है, कितना सीटों पे एडमिशन होने वाला है और किस तरह से आपका सिलेक्शन होता है, उससे जुड़ी भी सभी जानकारी हमने इस video में कवर किया हुआ है। तो प्लीज़ video शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और video थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ video को लाइक करेंगे। देखिए, सबसे पहले आपको करना क्या है कि बीएड की ज़्यादा जानकारी के लिए और इसकी जो ऑनलाइन आवेदन करने के लिंक के लिए आपको जो है अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में easy to net dot com search करना है, ठीक है। जैसे ही सर्च करेंगे तो आपके सामने easy to net dot com का जो ऑफिशियल website है यहाँ पे देखने को मिलेगा। सबसे पहले इसको ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो है सभी जानकारी आपको ऑलमोस्ट उपलब्ध करा दी जाती है। इसलिए कभी भी किसी प्रकार की फॉर्म भरना है, चाहे वो वैकेंसी का हो गया, सरकारी योजना का हो गया, आपको हमेशा जो है easy to net dot com पे आना है। यहाँ पे आएंगे तो आप देखेंगे Bihar B.ed का जो लिंक है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जिस पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है सभी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि बीएड का Syllabus क्या है, एप्लीकेशन फ़ी क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सभी जानकारी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। सबसे पहले हम डेट की रिगार्डिंग बात कर लेते हैं कि आपका जो बीएड का प्रवेश परीक्षा का जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब से फिलअप होगा। देखिए, अभी जो है एक हिंदुस्तान का पेपर का कटिंग आया हुआ है, जो कि आज ही का पेपर का कटिंग है। इसमें बोला गया है कि बीएड कॉलेजों में नामांकन मई के पहले सप्ताह से होगा, यानी कि आपका जो online application form fill up होने वाला है मई के पहले सप्ताह से होने वाला है और छत्तीस हज़ार सीट के समथिंग जो है आपका बीएड पे एडमिशन होने वाला है, जिसमें आपका प्राइवेट और गवर्नमेंट यहाँ पे कॉलेज होता है। इन्होंने बताया हुआ है कि राज्य के बीएड कॉलेजों में दाखिलों की प्रक्रिया मई के पहले सप्ताह से शुरू हो जाएगी, यानी कि मई के पहले सप्ताह से आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है एक से लेकर सात मई के बीच में कभी भी शुरू की जा सकती है। सोमवार को मिली जानकारी के अनुसार इसकी तैयारी हो रही है, यानी कि आप सभी जानते हैं कि इसका जो नोडल यूनिवर्सिटी होता है ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी होता है, उसके माध्यम से ही प्रवेश परीक्षा का जो एग्ज़ाम है उसको कंडक्ट कराया जाता है। और उसके बाद जो भी बिहार में सरकारी या फिर प्राइवेट बीएड कॉलेज है उसमें जो है मेरिट के आधार पे आपका एडमिशन कराया जाता है। तो आप सभी जानते हैं कि इससे पूर्व में नौ अप्रैल से जो है बोला गया था कि आपका जो आवेदन है वो शुरू किया जाएगा, लेकिन जो भी इनके एजेंसी होते हैं जिसको हायरिंग किया जाता है, जो कि एग्जाम कंडक्ट करवाता है, उसकी टेंडर निकाली गई, हायरिंग ना होने के चलते इसका जो डेट है बढ़ा दिया गया। तो अब यहाँ पे एक से लेकर सात मई के बीच में बीएड के लिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो शुरू कर दिए जाएंगे। इन्होंने बताया हुआ है कि पिछली बार एक लाख पचासी हज़ार के समथिंग जो है लोगों ने फॉर्म को फिलअप किया, इस वर्ष इससे भी ज़्यादा लोगों के द्वारा online application form fill up किए जाने की पूरी संभावना बन रही है। तो कहीं ना कहीं इसमें जो है कंपटीशन भी आपका हाई होने वाला है।
अब इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आप यहाँ पे आएंगे तो सबसे पहले तो आपको ये समझनी चाहिए कि इसमें जो है एप्लीकेशन फ़ी आपको कितना देना है, ठीक है। तो अगर आप जनरल अदर हैं तो आपको जो है एक हज़ार रुपये का पेमेंट करना है। जो भी E B C, B C, E W S कोई महिला है या फिर कोई विकलांग है उसको जो है साढ़े सात सौ रुपये का पेमेंट करना है और एस सी एस टी को पाँच सौ रुपये का पेमेंट करना है। ये जो है आपका प्रवेश परीक्षा का शुल्क रहेगा और इसी के बिहाफ पे आपका एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की हम बात करें तो अगर आप बीएड करना चाहते हैं तो 50% अंकों के साथ अगर आपने स्नातक जैसे कि बीए, बीएससी, बीकॉम कर लिया हुआ है तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप सामाजिक विज्ञान या फिर इंजीनियरिंग वगैरह वगैरह से आपने मान लीजिए स्नातक किया हुआ है तो 55% आपका अंक होनी चाहिए। बाकी यहाँ पे 5% छूट भी मिलता है जो भी S C, S T, B C, B C होते हैं उनको। बाकी कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, यहाँ पे डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग भी जानकारी दी गई है, तो इसको चेकआउट कर लेना। एग्जाम पैटर्न की हम बात करें तो इसमें जो है पूरी तरह से ऑफलाइन मोड में आपका एग्जाम होता है, जो कि बहुविकल्पी आपका प्रश्न होते हैं, जिसमें किसी प्रकार की कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। और इसकी आप Syllabus देखेंगे तो यहाँ पे पूरी जानकारी बता दी गई है कि जो भी पैटर्न है कहाँ कहाँ से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 120 क्वेश्चन रहते हैं, 120 अंक मिलते हैं, 2 घंटा का समय आपको देखने को मिलता है। क्वेश्चन कहाँ कहाँ कौन से सेक्शन से पूछे जाते हैं आप यहाँ पे देख लेना कि कहाँ से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर मान लीजिए कोई शिक्षा शास्त्री यानी कि संस्कृत में अपना बीएड करना चाहते हैं तो उनके लिए जो है 15 नंबर का संस्कृत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाकी आप रेगुलर करना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए सिंपल बीएड करना चाहते हैं तो उसमें जनरल इंग्लिश से जो है 15 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 15 अंक भी आपको मिलता है। जनरल हिंदी से जो है 15 क्वेश्चन 15 अंक मिलता है। लॉजिकल एंड एनालिटिकल जो रीजनिंग होता है उससे 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 25 अंक मिलता है। जनरल अवेयरनेस से 40 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 40 अंक मिलता है। और जो भी teaching learning environment in school होता है उससे आपका 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 25 अंक आपको मिलता है, ठीक है। बाकी यहाँ पे कैसे आवेदन करना है, जैसे ही आवेदन शुरू हो जाता है तो आप यहाँ पे आवेदन करने का जो है लिंक आपको देखने को मिल जाएगा, जिसके माध्यम से क्लिक करके अपना जो आवेदन है ना बड़ी आसानी से आप यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। जो भी पेपर का नोटिस आया हुआ है उसको भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और बहुत ही जल्द जो इनकी नोडल यूनिवर्सिटी है जैसे कि ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी, इनके पोर्टल पर भी आप देखेंगे ना तो इसका जो अपडेट है उसको जारी कर दिया जाएगा, जो कि अभी यहाँ पे जारी नहीं किया गया है, ठीक है। लेकिन बहुत ही जल्द यहाँ पे भी नोटिस इसका आ जाएगा, शेड्यूल आ जाएगा कि आपका जो फॉर्म है वो कब से फिलअप होने वाला है। जैसे कि अभी पेपर के माध्यम से देखेंगे तो क्लियर नहीं किया गया है, लेकिन हाँ पहले सप्ताह से होगा, 1 से लेकर 7 मई के बीच में कभी भी शुरू हो सकता है। लेकिन हाँ इनके ऑफिशियल पोर्टल पे आप आएंगे तो बहुत ही जल्द अपडेट आ जाएगा, जिसके भी यहाँ पे आपको पता चल पाएगा कि हाँ आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है कब से ले लेकर कब तक फिलअप होगा, यानी कि एक महीने तक आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म चलेगा, मतलब मान सकते हैं कि मई के अंत तक आप फॉर्म फिलअप करेंगे, एक महीने तक आपका जो है फॉर्म फिलअप करने का मौका दिया जाएगा। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है सभी जानकारी बहुत ही आसान भाषा में आपको समझाने की कोशिश किया कि अगर आप भी बिहार से बीएड करना चाहते हैं तो कब से आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है शुरू होने वाला है और साथ ही साथ क्या कुछ इसकी सिलेबस होता है, किस तरह से आपको इसकी जो मतलब एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिलअप करनी होती है और किस तरह से इसका जो है सिलेबस रहता है, किस तरह से एग्जाम पैटर्न होते हैं और किस तरह से इसमें आपका एडमिशन होता है। फिर भी आपके मन में किसी प्रकार का कोई सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।